हेलो गाइज, कैसे हैं आप सभी। वेलकम आपका हमारे चैनल पर। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलती रहे। सबसे पहले तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अभी से शेयर कर दें, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है CRSU यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए। जितने भी स्टूडेंट्स हैं CRSU से और CRSU से एफिलिएटेड कॉलेज से जो भी कोर्सेज कर रहे हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये वीडियो है ऑनलाइन एग्जामिनेशन को लेकर। तो ऑनलाइन एग्जामिनेशन की Date Sheet आ गई है। शेड्यूल पहले बता दिया था कि कब से एग्जामिनेशन हो सकते हैं। तो ये देखिए Date Sheet आ गई है ऑनलाइन एग्जामिनेशन की। सभी यूटीडी के जितने भी बच्चे जो भी ऑनलाइन एग्जामिनेशन के लिए जिन्होंने सर्वे में या उन्होंने मेल किया था यूनिवर्सिटी में ऑनलाइन एग्जामिनेशन देने के लिए, और जितने भी एफिलिएटेड कॉलेज के स्टूडेंट हैं जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन देने के इच्छुक थे, तो उनके लिए ये ऑनलाइन एग्जामिनेशन की Date Sheet आ गई है। तो चलिए एक बार देख लेते हैं इसमें क्या कहा गया है, और इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। इसमें इंस्ट्रक्शन भी बताई गई है कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन कैसे लिया जाएगा और आपको क्या करना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए Date Sheet आज ही आई है। Date sheet and instruction for final semester student opting for online mode for September 2020 examination. Okay, तो उसके बाद दे, देखिए यहाँ से 24 तारीख से ये एग्जामिनेशन स्टार्ट हो रहे हैं, 24 सितंबर से, ठीक है। टाइमिंग देखिए यहाँ पे अलग-अलग टाइमिंग रहेगी पेपर वाइज, मॉर्निंग में भी और इवनिंग में भी, ठीक है। वो आपका सेटिंग प्लान वगैरह जो भी बनाया जाएगा वो तो बाद में बनता है, बट मॉर्निंग और इवनिंग दोनों सेशन में आपके पेपर होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए यूटीडी और कॉलेज का जो भी दिया गया है यहाँ पे बताया गया है, यहाँ पे आपके सब्जेक्ट का नोमेनक्लेचर है, ओके। यहाँ पे मोड रीअपियर और रेगुलर जो भी है यहाँ पे बताया गया, और यहाँ पे सेमेस्टर है, ठीक है। तो ये Date Sheet आ गई है। सभी कोर्सेज के बच्चे जितने भी कोर्सेज चले हुए हैं CRSU यूटीडी में, यूनिवर्सिटी टीचिंग डिपार्टमेंट में और एफिलेटेड कॉलेजेज में, ओके, उन सभी के लिए है। तो आप अपनी Date Sheet यहाँ से देख सकते हैं, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, ठीक है, आपको वहाँ से ये Date Sheet मिल जाएगी। तो उसके बाद हम इसकी इंस्ट्रक्शन डिस्कस कर लेते हैं, क्या इंस्ट्रक्शन दी गई हैं। तो लास्ट में देखिए, लास्ट में चलते हैं हम, तो यहाँ से इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन शुरू हो जाती हैं। तो एक एक करके इनको डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट दिया गया है, if there is any discrepancy and clash of paper in date sheet, अगर कोई पेपर छूट गया तो आप यहाँ पे ईमेल कर सकते हैं यूनिवर्सिटी को।
उसके बाद second, the online examination will be conducted with live monitoring and video recording and will be subjective type. सबसे पहला आपको यहाँ पे बता देता हूँ मैं, सबसे इम्पोर्टेंट बात क्या कही गई है, Online Paper जो भी होगा ये सब्जेक्टिव होगा, मतलब रिटर्न आपको लिखना होगा, ऑब्जेक्टिव नहीं होगा। ओके, तो थर्ड पॉइंट हम डिस्कस कर लेते हैं। Link for registration for online examination will be available on website of the university by 19 तारीख तक यहाँ पर क्या हो जाएगा, आपका लिंक एक्टिवेट हो जाएगा CRSU की वेबसाइट पर, जहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना है, अपनी डिटेल, स्टूडेंट डिटेल डालनी है जो भी आपको पेपर देने हैं उनके लिए। ओके, उसके बाद फोर्थ पॉइंट हम डिस्कस कर लेते हैं। The student appearing in online examination shall have to collect answer sheets. जिन बच्चों को ऑनलाइन एग्जामिनेशन देना है उनको अपनी आंसर शीट कलेक्ट करनी होंगी equal to number of papers. जितने पेपर उसको देने हैं, मान लो पाँच सब्जेक्ट के उसके पेपर होने हैं तो पाँच शीट उसको कलेक्ट करनी है। वो शीट कहाँ से कलेक्ट करनी है, हर college examination branch of UTD या यूनिवर्सिटी टीचिंग डिपार्टमेंट का बच्चा है तो एग्जामिनेशन ब्रांच से वो शीट अपनी कलेक्ट कर सकता है। अगर कॉलेज का बच्चा है तो उसके कॉलेज से, हिज कॉलेज या हर कॉलेज जो भी है, ठीक है। और ये सब well in advance from start of examination, ये एग्जामिनेशन से पहले आपको एडवांस में रखनी है, पाँच पेपर हैं तो पाँच सीट आपको रखनी है। उसके बाद हम फिफ्थ पॉइंट आप यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। The student shall have to write only on university answer sheet and will show the OMR and all blank pages. जैसे सीट होती है, सीट पे फ्रंट पेज OMR sheet होती है जहाँ पे आपको रोल नंबर वगैरह फिल करने होते हैं। रोल नंबर आपका ये क्या बोलते हैं, सब्जेक्ट कोड और आपका जो भी पेपर कोड, ठीक है ना, ये चीज़ें आपको जहाँ पे भरनी होती हैं उसका जो फ्रंट पेज OMR होता है और बाकी के जो ब्लैंक पेज होते हैं जिन पे आपको क्वेश्चन आंसर आपके लिखने होते हैं, वो चीज़ें आपको जैसे एक से चालीस पेज होते हैं उसके, उस सीट के, तो वो आपको कैमरा के सामने दिखाने होंगे कि ये सीट मेरे पास है और ये मेरी OMR sheet है जिस पे मैंने अपना बायोडाटा भरना है, अपना नेम, अपना रोल नंबर जहाँ पे OMR sheet में भरा जाता है। उसके बाद one paper to be attempted only upon one sheet, मतलब एक सीट में सिर्फ एक पेपर आपको करना है। And use of another sheet और loose paper are not allowed. अगर आप कोई लूज पेपर बीच में सीट में अटैच करोगे तो वो अलाउड नहीं है। मतलब एक से चालीस पेज की जो भी सीट दी गई है वो सिर्फ एक पेपर के लिए है, एक सब्जेक्ट के लिए है। उसके बाद सिक्स्थ पॉइंट हम डिस्कस कर लेते हैं। After completing the exam student will upload the answer sheet page wise on online exam portal. The student will have thirty minute extra for uploading on answer sheet. उस स्टूडेंट्स को क्या थर्टी मिनट्स दी जाएंगी अपनी आंसर शीट को अपलोड करने के लिए, थर्टी मिनट्स एक्स्ट्रा दी जाएंगी।
उसके बाद यहाँ पे क्या दिया गया है, Uploaded page will be evaluated only, जितने भी पेज आप अपलोड करोगे वो एवेलुएट करे जाएंगे। No claim will be considered upload blur non readable image, ठीक है। अगर आप कोई भी पेज ख़राब से अपलोड करते हैं, मतलब वो ठीक से दिखाई नहीं देता, तो उसमें आपको आप क्लेम नहीं कर सकते, वो आपकी जिम्मेवारी होगी। ये यूनिवर्सिटी ने पहले भी क्लियर कर दिया था। All the answer sheet shall be submitted to the examination branch. जो बाकी की सभी सीट होंगी एग्जामिनेशन ब्रांच में क्या हो जाएंगी, सबमिट हो जाएंगी। CRSU Jind after completion of all paper of student by post और बाई हैंड। जो भी सीट्स भेजी जाएंगी बच्चों के द्वारा या कॉलेज के द्वारा, वो यूनिवर्सिटी की CRSU की ब्रांच में जमा हो जाएंगी, एग्जामिनेशन ब्रांच में। This is only for record purpose. बाकी का जो भी है ये रिकॉर्ड के लिए रखी जाएंगी जो भी सीट है, ठीक है। ऑनलाइन कॉपी आप सबमिट करोगे, वो सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी भी आपकी बाई पोस्ट या बाई हैंड जो भी यूनिवर्सिटी में आपको पहुंचानी है वो, या कॉलेज में पहुंचानी है आपको, तो वो यूनिवर्सिटी में रिकॉर्ड के लिए जाएगी। उसके बाद यहाँ पे हम आठवां पॉइंट देख लेते हैं। The student opting online mode shall arrange hardware of required specification desktop. ये चीज़ें आपको अरेंज करनी है, कैमरा, इंटरनेट कनेक्शन, जो भी हार्डवेयर, कंप्यूटर, डेस्कटॉप, लैपटॉप जो भी है, एंड हाई स्पीड इंटरनेट, ये चीज़ें पहले भी बता दी गई थी, इसके बाद कोई क्लेम नहीं कर सकते आप। और आपको यहाँ पे माल फंक्शनिंग, अगर हार्डवेयर आपका फेल हो जाता है, इसके ऊपर भी आपका कोई क्लेम नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद ninth point, the student shall not be allowed to leave his her position in front of camera. ये बातें पहले बताई गई हैं, आपको कैमरा के सामने से उठकर नहीं जाना है, ठीक है। और टेन्योर ऑफ जितनी भी देर एग्जाम चलेगा, एनी मोमेंट और doubtful activity may be considered as UMC. अगर कोई डाउटफुल एक्टिविटी अगर आप कर रहे हैं तो वो आपका यूएमसी बन जाएगा, अनफेयर मीन केस माना जाएगा। All the movement shall be recorded and monitored with AI enable system, okay. उसके बाद दसवां पॉइंट देख लेते हैं। The student shall follow all the instruction available and fill requisite information on online portal before start of examination. जब भी एग्जामिनेशन स्टार्ट होंगे उनसे कुछ दिन पहले, जैसे 19 तारीख को एग्जाम पोर्टल खुल जाएगा, उसके ऊपर आपने अपनी इंफॉर्मेशन रजिस्टर करनी है, आपको रजिस्ट्रेशन करना है। उसके बाद इलेवेंथ पॉइंट हम देख लेते हैं। The student who could not appear in offline examination, जो भी बच्चा ऑफलाइन एग्जामिनेशन नहीं दे पाया कोविड नाइन्टीन की वजह से, अगर जिसको कोरोना हो गया था या कोई बाई चांस कोई बीमार था तो क्वारंटाइन था, एंड एनी कम्पिटिटिव, अगर कोई कम्पिटिटिव एग्जाम में चला गया था तो उसका with online examination with prior approval, उसको अप्रूवल लेनी पड़ेगी यूनिवर्सिटी से ऑनलाइन एग्जामिनेशन के लिए, ओके। उसके बाद the student are advise to visit university website regularly for further update. Student को क्या कहा गया है, रिक्वेस्ट करा गया है कि आप डेली रेगुलरली आप यूनिवर्सिटी की विजिट करें, जो भी इंफॉर्मेशन आपको वो प्रोवाइड कर दी जाएगी। उसके बाद मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, जितने भी बच्चे हैं ऑनलाइन एग्जामिनेशन देना चाहेंगे उनको अपनी यूनिवर्सिटी की जो भी सीट्स हैं उनको स्कैन करके पीडीएफ फॉर्मेट में आपको भेजना है और वो पीडीएफ स्कैन करनी होगी और उसका 25 एमबी से अगर साइज़ ज़्यादा बनता है तो वो अपलोड नहीं होगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, मैं एक इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक डालूंगा, वहां पर हमने बताया गया है हमारे द्वारा कि आपको पीडीएफ कैसे बनानी है, स्कैन कैसे करनी है, अगर उसका साइज़ बड़ा बन जाता है तो उसको कंप्रेस कैसे करें, वहाँ पर हमने पूरा का पूरा डिटेल से बताया गया है। तो उस वीडियो को जाकर ज़रूर देखें और इस वीडियो के ऊपर आई आइकन में भी हम उसका लिंक डाल देंगे, वहाँ से भी आप वो वीडियो देख सकते हैं कि कैसे अपनी सीट को स्कैन करें और पीडीएफ फाइल कैसे बनाएं और किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। और अभी एक नोटिस और आया है, जिन बच्चों का पेपर छूट गया, जो ए, मतलब ऑफलाइन पेपर नहीं दे पाए, उनके लिए वो नोटिस भी मैं इसके अंदर देख लेता हूँ, उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। चलिए देखते हैं। तो ये नोटिस है वो, इसमें कहा गया है, देखिए, it is notified that the student who could not appear in offline examination, जो बच्चे ऑफलाइन एग्जामिनेशन में अपीयर नहीं हो पाए, कमेंट्स फ्रॉम एक एक सितंबर से जो भी स्टार्ट हुए थे, कोरोना की वजह से, कोविड की वजह से या कॉम्पिटिटिव एग्जाम की वजह से उनका पेपर क्लैश हो गया, ठीक है, जो भी है, online examination with prior approval, उनको प्रायर अप्रूवल लेनी पड़ेगी ऑनलाइन एग्जामिनेशन की, ठीक है। तो वो अपनी ब्रांच से कांटेक्ट कर सकते हैं, अपने रेलिवेंट जो भी डॉक्यूमेंट हैं उनको लेकर जाके और अपनी ब्रांच से या अपने जो भी आपके डिपार्टमेंट के हेड होते हैं उनसे डिस्कस कर लें और एग्जामिनेशन ब्रांच से डिस्कस कर लें, उनको बता दें कि मैं ऑफलाइन पेपर नहीं दे पाया और मैं ऑनलाइन देना चाहता हूँ। तो इन्हीं चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, अगर किसी का डाउट है तो कमेंट करें। Thanks for watching.